यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। यूएस इलेक्शन से पहले भारत के लिए एक अच्छी खबर आई और वो अच्छी खबर ये थी कि डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन ने भारत के जो लोग काम करने के लिए यूएस में जाते हैं, ख़ासतौर से उनके लिए वीज़ा का रिलैक्सेशन दिया गया। मैं आपको बता दूं कि भारत से H one B L one visa, जो यूएस का वीज़ा है, H one B L one visa से पर जाने वाले लोगों की, कार्मिकों की बहुत बड़ी संख्या यूएस में होती है। सबसे पहले वो जो रिलैक्सेशन दिया उसकी बात और जो यूएस चुनाव है उस पर हम बाद में चर्चा करेंगे। पहले इसके विषय में एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग भारत के लोगों को होनी चाहिए कि आखिर ये है क्या। आप किसी भी देश में घूमने के लिए जाएंगे तो वहाँ एक वीज़े की ज़रूरत पड़ती है। आपके पास पासपोर्ट देश में बनता है, फिर एक वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है। वो वीज़ा वो कंट्री रिकॉग्नाइज करता है, वो कंट्री आपको एक्सेप्ट करता है कि हाँ आप हमारे देश में आ सकते हैं या नहीं आ सकते। प्रकार, विभिन्न प्रकार के ट्रैवलिंग वीज़ा रहते हैं। इन ट्रैवलिंग वीज़ाज में H one B L one visa जो यूएस का रहता है वो उन लोगों को ट्रैवलर ट्रैवलर्स के लिए दिया जाता है जिनको अब अपने देश से, जिस देश से भी वो आए हैं उस अपने देश से वो स्वतंत्र हो जाते हैं और वो उस वीज़ा पर उस देश में रहने लगते हैं। इस वीज़ा के आधार पर लंबे समय तक अगर वो काम करते रहते हैं और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा करते हैं तो वो पीआर के लिए अप्लाई कर देते हैं। पीआर हम कहते हैं परमानेंट रेजिडेंट के लिए। और परमानेंट रेजिडेंट की क्राइटेरिया को पूरा करने के बाद वहां सिटीजनशिप अप्लाई करते हैं कि वहां की सिटीजनशिप मिल सकती है कि नहीं मिल सकती। तो H one B L one visa Bharat से विदेशों में, अमेरिका में जाने वाले लोगों के लिए एक अच्छा वीज़ा है और एक ऐसा प्रावधान है जो भारत के लोगों को बड़ा पसंद है। यानी कि भारत के लोग वहां ट्रैवलिंग वीज़ा पर जो जाना चाहते हैं वो H one B L one visa पर जाना चाहते हैं ताकि वो यूएस में भविष्य देख सकें। अभी पीछे खबरें बहुत सारी आई थी कि भारत की H one H one B L one visa US में ट्रंप सरकार के बैठते ही ख़त्म कर दिया गया था, लेकिन सुषमा स्वराज जी उसमें विदेश मंत्री थी, उन्होंने ट्रंप प्रशासन के साथ जब बात की तो भारत के लोगों के लिए H one B L one visa पर रिलैक्सेशन दे दिया गया था। अभी जब एपिडेमिक शुरू हुआ, यानी कि ये कोरोना का समय शुरू हुआ, तो ट्रंप प्रशासन चूंकि अपने प्राइवेट जॉब्स को, अपने यहाँ के लोकल जॉब्स को सिक्योर करने के लिए, लोग बेरोजगार कम हों इसके लिए वो इस वीज़ा को उन्होंने फिर से बैन कर दिया। और बैन करने का नतीजा ये निकला कि जो लोग यूएस से भारत में आ चुके थे वो यूएस में दोबारा वापस जाने के लिए एलिजिबल अब नहीं है, क्योंकि ये वीज़ा ही खत्म हो चुका है। जो लोग वहां काम कर रहे हैं, जो वहां से नहीं आए वो तो वहां रह रहे थे, लेकिन जो लोग आ चुके हैं वो लोग वापस नहीं जा सकते।
तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि ट्रंप प्रशासन जो है भारत से जो कामगार यूएसए में जाता है उसके लिए बड़ा ठीक नहीं है और वो एंटी इंडिया करके कंपेन चलाना शुरू किया। और ये डेमोक्रेट्स ने भी, खासतौर से वहाँ के डेमोक्रेट्स ने ये कंपेन चलाना शुरू किया कि ये एंटी एंटी इंडिया एक्टिविटी कर रहे हैं, क्योंकि भारत से यूएसए में यूएसए में मोस्टली जो बाहर से कर्म, कर्मचारी काम करने वाले सर्विस सेक्टर के लोग आते हैं उसमें दो जगह हैं, एक चीन से लोग आते हैं और एक भारत से लोग जाते हैं। भारत से एक बड़ी संख्या जो यूएस में जाती है और वहां पर पसंद भी की जाती है, क्योंकि आपने लगातार देखा होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी भी अगर वहां पर जाते हैं तो वो वहां पर कहते हैं कि आप जिस देश में रहें उस देश का खुशहाल बनाइए। ये हिंदू समाज का अपना स्वभाव है कि हम जहां रहते हैं वहां पर उस देश को खुशहाल बनाते हैं, उस देश को तरक्की दिलवाते हैं और उस देश में हम किसी प्रकार की गड़बड़ी नहीं होने देते, ना तो करते हैं और ना ही होने देते हैं। हम उस देश के रंग में रंग रंग जाते हैं, ऐसा हमारा स्वभाव है। और प्राइम मिनिस्टर का भी ये बार बार वहां पर हर कंट्री में जाने के बाद ये दावा भी है उनका रहता है। इस केस में भी जो अभी का केस आया, इस केस में भी ये कहा गया कि भारत के लोगों के लिए ये लगाया गया, लेकिन भारत के लोगों को विशेष ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि ट्रंप प्रशासन ने इस पर रिलैक्सेशन कल दिया। उस रिलैक्सेशन में उन्होंने कहा क्या? उन्होंने कहा कि जो सर्विस, जो जो टेक्निकल्स हैं, टेक्निकल टेक्नोक्रेट्स हैं, यानी कि टेक्निकल वर्कर्स हैं, दूसरे जो मैनेजर्स हैं जो वहां मैनेजमेंट का काम करते हैं, तीसरा जो लोग नेसेसिटी सर्विसेज वहां पर करते हैं, चौथा जो डॉक्टर्स वगैरह वहां पर रहते हैं, उन लोगों के लिए रिलैक्सेशन दिया जाता है। हमको पूरे विश्व में यह पता होना चाहिए कि इन फील्डों में पूरे विश्व में हमारा दबदबा है और पूरे विश्व में भारत से लोग इन फील्डों के लिए ही उन देशों में जाते हैं। यूएस में भी भारत से जाने वाले लोग इस इन फील्डों में ही ज्यादातर एडजस्ट होते हैं वहां पर। इसलिए ये रिलैक्सेशन देते हुए मुझे लगता है कि सीधा तो नहीं कहा जा सकता कि we are opening this visa for the India, लेकिन ट्रंप प्रशासन है, कुछ भी कह सकता है। उनके डोनाल्ड ट्रंप के बारे में ये कहा भी जाता है कि वो कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन ये एक बीच का रास्ता निकालते हुए मुझे लगता है कि भारत के जो लोग यूएस में काम करते हैं उन लोगों के लिए ये रास्ता खोला गया। कारण क्या है? कारण यह है कि डोनाल्ड ट्रंप की पहली पसंद विश्व में अगर कोई है आज की तारीख में तो वो भारत को पसंद करते हैं और सबसे बड़ा मित्र अगर विश्व में किसी को वो समझते हैं, ऐसा देखने में भी लगता है, वो डोनाल्ड ट्रंप भारत को समझते हैं, भारत के प्राइम मिनिस्टर मोदी को समझते हैं। और ये कोई जग जाहिर बात है, ये कहने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारा दुश्मन सबसे बड़ा इस्लाम है, इस्लामिक चरमपंथ है, और हमारा दुश्मन सबसे बड़ा चीन है। इन दोनों ही विषयों पर यूनानिमस, बिना किसी ऑब्जेक्शन के यूएस ने हमारा सपोर्ट किया है पिछले चार वर्ष में। जब से डोनाल्ड ट्रंप जी बैठे हैं तब से उन्होंने लगातार मेरे हमारे सहयोग न मांगने के बावजूद, हमारे उनके सामने न गुहार करने के बावजूद, इन विषयों पर जब भी कोई सूचनाएं गई हैं तो इन विषयों पर यूएस ने खुलकर हमारा साथ दिया है, छुपा लुकी करके नहीं दिया है।
अब डेमोक्रेट्स का ये मानना है, चूंकि ये रिपब्लिकन है, डेमोक्रेट्स का ये मानना है कि इस समय चुनाव के समय पर, और जो भारत का वोट है वो उनका कोर वोट है, शुरू से रहा है डेमोक्रेट्स। लेकिन डेमोक्रेट्स के लिए मैं आ, बता दूं कि डेमोक्रेट्स पाकिस्तान के सदैव नजदीक रहे हैं, भारत के बहुत नजदीक डेमोक्रेट्स नहीं रहे हैं। पाकिस्तान के नजदीक डेमोक्रेट्स रहे हैं, इसका मतलब यह हो गया कि भारत से वो केवल मित्रता रखते हैं, लेकिन वो डेमोक्रेट्स सदैव पाकिस्तान का सपोर्ट करते रहे हैं। मैं नहीं कहता हूं कि आगे भी वो करते रहेंगे, क्योंकि उनका चुनाव है, वो उनका अपना रीजनल एडजस्टमेंट है, वो कैसे अपने देश को देखते हैं, कैसे संसार को देखते हैं, उसमें भारत का कोई रोल नहीं है। लेकिन भरतवंशी जो वहां पर रहता है, जो भारत का निवासी वहां पर रहता है और भारत के विषय में चिंता करना चाहता है, उसको लुभाने के लिए, और वो वहां की फैक्टर है। की फैक्टर इसलिए है क्योंकि वहां के चुनाव पर बड़ा भारी प्रभाव डालता है। वो टेक्निकल फील्डों पर बैठा हुआ व्यक्ति है, वो सोशल मीडिया और मीडिया पर बहुत बड़ा प्रभाव डालता है, वो टेक्निकल कंपेन पर बहुत बड़ा प्रभाव डालता है। इसलिए भारत के लोगों की वहां विशेष डिमांड और महत्व रहता है। यही कारण है कि कमला हैरिस को उन्होंने वाइस प्रेसिडेंट बाइडन ने वाइस प्रेसिडेंटशिप के लिए फॉरवर्ड कर दिया। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि कमला हैरिस कहीं से भी अब भारतीय नहीं है। भारतीय नहीं है का मतलब उनके पिता कभी पहले इमिग्रेंट वहां के रहे होंगे, यहां से माइग्रेट किए, लेकिन उन्होंने बाद में क्रिश्चियन से शादी की। क्रिश्चियन से शादी करने के बाद उन्होंने अपने आप को अश्वेत घोषित किया। मैं आपको बता दूं कि भारत के लोगों को मुख्य रूप से अश्वेत नहीं कहा जाता जनरली। अश्वेत अमेरिका में हो सकता है कि लोगों ने अपने आप को नॉमेनक्लेचर दे दिया हो, क्योंकि अश्वेतों की संख्या वहां पर ज्यादा है, इसलिए भारत के लोगों ने भी अपने आप को अश्वेतों में ही कैटेगरी में अपने आप को ऐड कर लिया हो। लेकिन भारत के लोग अश्वेत नहीं कहे जाते। अफ्रीकन्स और, और अफ्रीकन्स और उधर के जो लोग हैं, साउथ वर्ल्ड के जो लोग हैं, उनको जनरली वो अश्वेत कहते हैं या ब्लैक कहते हैं। लेकिन कमला हैरिस का जो कल स्टेटमेंट आया जिसमें उन्होंने कहा कि now Democrats are supporting blacks, और ये जो है रेसिज्म के खिलाफ ट्रंप काम कर रहे हैं। रेसिज्म के खिलाफ क्यों वो कहना चाहते हैं कि काम कर रहे हैं? क्योंकि वो काम कर रहे हैं चाइना के खिलाफ, वो काम कर रहे हैं इस्लामिक चरमपंथ के खिलाफ, और चाइना इस्लामिक चरमपंथ उनकी प्राथमिकता पर है। इसलिए कमला हैरिस ने जो स्टेटमेंट दिया, मुझे लगता है कि वो स्टेटमेंट हमारे देश के लिए सबसे दुर्भाग्यपूर्ण स्टेटमेंट है कि जो ट्रंप को ऐसा कह दें कि वो रेसिस्ट हैं। अगर इस्लामिक चरमपंथियों को समाप्त करना रेसिज्म है तो मुझे लगता है कि भारत को भी वो अडॉप्ट करना चाहिए। यदि कम्युनिज्म को खत्म करने के लिए संसार से वो रेसिज्म है तो भारत को भी करना चाहिए, और भारत भी आज वही कर रहा है। तो इसका मतलब यह हो गया कि जिस प्रकार डोनाल्ड ट्रंप के लिए कहा जा रहा है वैसा ही नरेंद्र मोदी जी के लिए भी कहा जाएगा। और नरेंद्र मोदी जी अगर रेसिज्म की बात करते हैं, जैसे भारत में इंटॉलरेंस ग्रुप लगातार स्टेटमेंट देता है, मोमबत्ती ग्रुप स्टेटमेंट देता है, ह्यूमन राइट ग्रुप और जो अपने आप को तथाकथित लिबरल कहते हैं, वो और जो कॉन्स्टिट्यूशन प्रेमी अपने आप को कहते हैं वो नरेंद्र मोदी को सदैव रेसिज्म कहते रहे हैं कि ये रेसिस्ट पर काम करते हैं, कास्टिज्म के पर काम करते हैं और देश को तोड़ रहे हैं, फोड़ रहे हैं, इस्लाम, हिंद, गंगा जमनी संस्कृति को तोड़ रहे हैं। सेम उसी पैटर्न पर, नरेंद्र मोदी की पैटर्न पर डोनाल्ड ट्रंप काम कर रहे हैं। अगर मोदी जी भारत के लिए यशस्वी हैं, यदि भारत के लिए वरदान हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप आज की तारीख में मुझे लगता है कि यूएस के लिए भी और भारत के लिए भी वरदान हैं। इसलिए इस प्रकार जो उन्होंने अपना दरवाज़ा खोला है और दरवाज़ा खोलकर भारतीयों को जिस प्रकार से उन्होंने इस इस H one B L one visa को खोलकर गले लगाया है या इनवाइट किया है, मुझे लगता है हमको सबको स्वागत करना चाहिए। और सभी यूएस में वो जो भारतीय वोटर्स हैं उनको ये ध्यान में रखना चाहिए कि डोनाल्ड ट्रंप के रहने से भारत बचा है या बाइडन के आने से भारत बचेगा। आज भारत के अस्तित्व का की लड़ाई चल रही है। इस अस्तित्व की लड़ाई में यदि भारत नहीं रहेगा तो क्या बाइडन और क्या ट्रंप। इसलिए ट्रंप अगर खुलकर इस समय भारत का साथ दे रहे हैं तो मुझे लगता है कि इस समय भारत के पक्ष में वोट का मतलब होता है, यदि यूएस में रहने वाले लोग भारत के पक्ष में वोट डाल डालते हैं और ऐसा कहते हैं तो ये मान लीजिए कि वो इस समय ट्रंप को वोट डालें तो फिर ट्रंप के हिसाब की फेवर बनाएं, ट्रंप के लिए एक माहौल बनाएं, ट्रंप को वहां पर भारी बहुमतों से अगर वो जिताने का प्रयास करते हैं तो ये माना जाएगा कि वो नरेंद्र मोदी को वोट दे रहे हैं। क्योंकि मोदी जी अपने मुंह से तो फॉरेन पॉलिसीज के तहत नहीं कह सकते, लेकिन जो हाउडी मोदी में मोदी ने किया और जो डोनाल्ड ट्रंप को भारत में बुलाया गया था उस समय, ये दोनों ही घटनाएं बताती हैं कि नरेंद्र मोदी जी स्वयं भी डोनाल्ड ट्रंप के फेवर में खड़े हुए हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की आज भारत को आवश्यकता है। डोनाल्ड ट्रंप की आवश्यकता भारत को इतनी है कि मुझे नहीं लगता कि अमेरिका की इतनी कभी आवश्यकता किसी और कंट्री को रही होगी, क्योंकि चाइना मुंह खोले खड़ा हुआ है, पाकिस्तान पूरी शक्ति लगा रहा है, बांग्लादेश पूरी शक्ति लगा रहा है, चाइना ने भारत के जितने भी अड़ोसी पड़ोसी देश हैं कांग्रेस के रिजिम में वो सारे कब्जा करके रखे हैं, साउथ चाइना सी को कब्जा करके रखा है, शक्ति भी उसने बहुत ज्यादा बढ़ा ली। मैं ये नहीं कहता कि भारत कमजोर है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर अमेरिका का मोरल सपोर्ट हमारे साथ रहता है तो ऐसी परिस्थिति में भारत उभर कर आने वाले देशों में रहेगा और अगले दस बारह साल में भारत मुझे लगता है कि यूएस के बराबरी में खड़ा होगा और चीन कहीं टिकेगा नहीं। लेकिन आज आवश्यकता है कि डोनाल्ड ट्रंप को जिताया जाए और डोनाल्ड ट्रंप को भारत के पक्ष में जिस प्रकार से वो खड़े हैं वैसी ही रास्ता और प्रशस्त किया जाए ताकि वो भविष्य में भी खड़े रहें। इसलिए इस वीज़ा रिलैक्सेशन को हमको सबको स्वागत करना चाहिए। Thank you.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।